एच बी मीडिया फाउंडेशन के तत्वाधान में गैंजीज़ क्लब में उभरती हुई प्रतिभाओं के लिए जोश एक काबिलियत ओपन माइक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में प्रतिभागी करने वाले प्रतिभागियों से सिंगिंग, कॉमेडी, पोइट्री एवं मोटिवेशनल स्पीच दी। मुख्य अतिथि के रूप में कॉपस्टेट के चेयरमैन मालिक विजय कपूर उपस्थित रहे।
मुख्य अतिथि के रूप में कोपेस्टेट के चेयरमैन मालिक विजय कपूर उपस्थित रहे और विशिष्ट अतिथियों के रूप में समाजवादी पार्टी की महिला सभा की अध्यक्षता नूरी शौकत मौजूद रही। मुख्य अतिथि का स्वागत माल्यार्पण कर एवं पुष्प गुच्छ भेंट कर किया गया। तत्पश्चात शाल पहनाकर उन्हें सम्मानित किया गया। इसी श्रृंखला में पत्रकारों को सम्मानित भी किया गया। इस अवसर पर दर्जनों उभरते हुए प्रतिभाओं ने अपनी अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। इस अवसर पर सभी को संबोधित करते हुए विजय कपूर ने कहा कि कानपुर की प्रतिभाओं को राष्ट्रीय स्तर पर पहचान मिले, इसके लिए वह संस्था के साथ हैं और हर संभव मदद का भरोसा देते हैं। साथ ही यह भी कहा कि संस्था को बच्चों की प्रतिभा को निखारने के लिए जब भी जरूरत होगी वह सदैव साथ खड़े हुए दिखाई देंगे। और यहाँ पर सपा नेत्री नूरी शौकत ने कहा कि इस कार्यक्रम के जरिए शहर की प्रतिभाओं को नई पहचान मिलेगी और विजयी प्रतिभागियों को हनाज प्रोडक्शन के तहत म्यूजिकल एल्बम में काम करने का मौका मिलेगा। वह अपनी ओर से प्रतिभागियों को मौका देंगे।
वो कब आओगे कि तुम बिन ये घर सूना सूना है। ए गुजरने वाली हवा जरा मेरा इतना काम करेगी क्या, मेरे गांव जा मेरे दोस्तों को सलाम दे। मेरे गांव में है जो वो गली जहां रहती है मेरी दिलरुबा।
मस्जिदों में पांच नमाजी को भी देखा है। मंदिरों में पुजारी और मस्जिदों में पांच नमाजी को भी देखा है। ए धर्म पे लड़ने वालों सुन लो, ए धर्म पे लड़ने वालों सुन लो, मैंने रमज़ान में राम और दिवाली में अली को भी देखा है। हाँ, मैंने भी एक ऐसा हिंदुस्तान देखा है।
खुशी की बात है कि एच डी फाउंडेशन ने बहुत अच्छा कार्य किया है, नए बच्चों को टैलेंट के का मौका दिया है और मैंने देखा कि इसमें बहुत से बच्चे बहुत टैलेंटेड हैं और ये बहुत आगे बढ़ेंगे। मैं चाहूँगा कि इन बच्चों को चुनकर, हमारे बहुत अच्छे जजेस यहाँ पे हैं, इन बच्चों को चुनकर उनको आगे बढ़ाया जाए। और इसके साथ मैं आज कहूँगा सिद्दीकी जी को और फराह जी को कि इन बच्चों को जो इनमें से टैलेंटेड निकलें उनको हम लोग सब लोग मिलकर आगे बढ़ाएं और कानपुर के टैलेंट को हम लोग जो है भारतवर्ष तक पहुंचाएं।
पहले तो मैं एच बी मीडिया फाउंडेशन को बहुत बहुत मुबारकबाद देती हूँ, इरशाद जी को, फ़राह जी को, जिन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम गैंजेस क्लब में ऑर्गेनाइज़ किया ताकि हम कानपुर के टैलेंट को, जो हमारे किड्स में जो भी टैलेंट है बच्चों में, उसको हम ला सकें। और इंशाअल्लाह ताला हम लोग ऐसे प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करते रहेंगे। और जैसा कि हमारा प्रोडक्शन हाउस है, मैं ये कहना चाहती हूँ मीडिया के माध्यम से कि जो भी बच्चा यहाँ पे विनर होगा उसको हम अपने वेलफेयर सोसाइटी की जो भी इवेंट होगी उस पर हम उसको परफॉर्म कराएंगे और आगे से आगे ले जाएंगे और अनाज प्रोडक्शन में कोशिश करेंगे उसको हम इन्वॉल्व करा सकें और हम कानपुर के टैलेंट को आगे से आगे ले जाएं ताकि लोगों को मुंबई ना भागना पड़े, हम मुंबई को कानपुर ले आएंगे इंशाअल्लाह ताला।
अभी आपने अपने घर में फंक्शन कराया था, इसी इसी को लेकर कराया था कि, कि कानपुर में जो है ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी फैले।
जी, अभी हमने अनाज प्रोडक्शन हाउस से एक एल्बम एक तेरा साथ रिलीज़ कराया, जिसके बहुत अच्छे व्यूवर्स, जो हमारे सिंगर्स हैं सिद्धांत वर्मा वो कानपुर के हैं, दो हम जो हमारे हीरो हैं काशिफ रहमान वो कानपुर के हैं, जो हमारी एक्ट्रेस है वो छाया, हमारे जो कोरियोग्राफर हैं जीतू सिंह जी, जो को प्रोड्यूसर हैं शनावर जी, जो कैमरामैन हैं विपिन जी, अज्जू जी, विपिन जी, मतलब whole team of Hanas production is going to do well for Kanpur और मतलब कानपुर किड्स। एंड uh, बस यही चाहते हैं इरशाद जी और फराह जी ऐसे ही प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करते रहें और टैलेंट्स को हम लोग को देते रहें ताकि हम उनको आगे बढ़ाते रहें।
K N N news के लिए कानपुर नगर से कुलदीप चंदन की रिपोर्ट।